Hello friends, welcome back to my channel. तो फ्रेंड्स, कुछ परमानेंट प्लांट ऐसे होते हैं जिनको आप कभी भी कटिंग से ग्रो कर सकते हो एंड इनकी कलरफुल लीव्स होती हैं जो कि आपके गार्डन को डेकोरेट करने के लिए भी काम आते हैं। कौन कौन से प्लांट हैं, किस प्राइस में आपको नर्सरी में मिल सकते हैं, कैसे केयर करनी है, धूप के हैं, छाया के हैं, सब कुछ वीडियो में बताऊंगी, पूरा ज़रूर देखिए और पसंद आए तो please like share and channel को ज़रूर से सब्सक्राइब करें, वो भी बेल आइकन के साथ। फर्स्ट प्लांट आप मेरे सामने देख रहे हो, अल्टरनेथरा प्लांट। अल्टरनेथरा भी बोलते हैं इसको, सतरंगी प्लांट भी बोलते हैं क्योंकि इसकी पत्तियों का कलर चेंज होते रहते हैं। इसमें रेड कलर की शाइनिंग आपको दिखेगी, पैरेट कलर की, डार्क ग्रीन कलर की, पर्पल कलर की। ये प्लांट देखने में बहुत खूबसूरत होते हैं और इनको ज़्यादातर हेज बनाने के लिए इस्तेमाल किया जाता है। आप चाहो तो इन्हें अपने टेरिस गार्डन को सुंदर बनाने के लिए भी रख सकते हो। ये पूरा दिन की धूप को इजी से बर्दाश्त कर लेते हैं। आप इनकी कटिंग भी अभी ग्रो कर सकते हो। सिक्सटी से एट्टी रुपीज़ का ये प्लांट आपको नर्सरी में मिलता है। रियो प्लांट, रियो भी एक परमानेंट प्लांट है। कलरफुल इसकी लीव्स होती है, ऊपर की साइड ग्रीन रहता है, नीचे की साइड डार्क पर्पल रहता है। इसके पास से बहुत सारे बेबी प्लांट निकलते हैं जिनको निकाल कर आप अपने न्यू प्लांट घर पर ही तैयार कर सकते हो। इस प्लांट की आपको वैरायटी भी काफ़ी डिफरेंट डिफरेंट मिलती है। ओनली ट्वेंटी से फोर्टी रुपीज़ का ये आपको नर्सरी में मिल जाता है। सर्दी हो गर्मी हो हमेशा आपके गार्डन में रहेगा। आप इसको धूप में भी रख सकते हो, छाया में भी रख सकते हो। पंद्रह से बीस दिन में एक बार इसमें सिर्फ आपको वर्मी कंपोस्ट डालना है, बाकी इसमें कोई आपको केमिकल फर्टिलाइज़र नहीं डालना। सो नेक्स्ट हमारा sweet potato vine. Sweet potato vine जो होता है ये आपको तीन कलर में मिलता है, पैरेट कलर मिलता है, ग्रीन और पर्पल। मेरे पास इसके तीनों कलर हैं और इसको आप शकरकंद से अपने घर पर भी तैयार कर सकते हो। शकरकंद को पानी में रखना है और दो से तीन दिन में एक बार पानी बदलते रहना है, तब आपको लगेगा अच्छे से उसमें से रूट्स निकल आई हैं तो आप उसको मिट्टी में ग्रो कर सकते हो। ये एक वाइन होती है, इसको आप हैंगिंग पॉट में भी लगा सकते हो, पूरा दिन की धूप में भी रख सकते हो, आधा एक घंटे की धूप मिले ऐसी जगह भी आप इसको रख सकते हो। काफ़ी हार्डी प्लांट है, छोटी से छोटी कटिंग इसकी इजी ग्रो होती है। लैला मजनू प्लांट, लैला मजनू प्लांट भी परमानेंट प्लांट है। सिक्सटी रुपीज़ का आपको नर्सरी में मिलेगा। कटिंग से इजी तैयार होता है, कलरफुल लीव्स होती हैं, देखने में बहुत प्यारा होता है। ओनली आठ इंच के पॉट में भी ग्रो करोगे तो भी आसानी से आपके पास रहेगा। धूप में भी रख सकते हो, छाया में भी रख सकते हो, जल्दी से ये ख़राब नहीं होता है। और इस प्लांट की क्या ख़ास बात है कि आप इसकी कटिंग छोटी लगाओ, बड़ी लगाओ, सर्दी में लगाओ, गर्मी में लगाओ, कभी ख़राब नहीं होती, जब मर्जी आप लगा सकते हो।
और हाँ, इसकी जड़ों में आप अगर गोबर की खाद डालोगे तो इसको नाइट्रोजन जितना अच्छा मिलती है, ग्रोथ इसकी उतनी बढ़िया निकलती है। यहाँ पर है हमारा पर्पल हार्ट। पर्पल हार्ट भी एक पर्पल कलर में होता है, देखने में बहुत प्यारा लगता है, Colourful लीव्स होती हैं, इसके ऊपर छोटा सा फूल भी बनता है, लेकिन फूल से भी प्यारी इसकी पत्तियाँ लगती हैं। छोटी से छोटी कटिंग से इजी तैयार होता है। परमानेंट प्लांट है, आप इसको हैंगिंग पॉट में लगा सकते हो, धूप में, छाया में, जहाँ मर्जी रखिए। डेकोरेट के पर्पज़ से बेस्ट प्लांट है और परमानेंट प्लांट है। गोबर की खाद या फिर वर्मी कंपोस्ट, सिर्फ यही दो खाद डालिए, उन्हीं से ये बहुत अच्छी ग्रोथ करता है। इसको आप प्लास्टिक बोतल जैसे होते हैं, छोटे-छोटे मग होते हैं, किचन के जो वेस्ट डब्बे होते हैं, उनको भी पेंट करके आप इस प्लांट को ग्रो कर सकते हो। यहाँ पर हमारा अल्टरनेथरा प्लांट है, ये भी अल्टरनेथरा की दूसरी वैरायटी है और इसकी भी पत्तियाँ कलरफुल होती है। ये प्लांट मैं फोर्टी रुपीज़ का लेकर आई थी। अल्टरनेथरा जो होते हैं इनकी बहुत सारी वैरायटी होती हैं। कुछ प्लांट आप हैंगिंग पॉट में लगा सकते हो जिनकी हाइट छोटी रहती है, वो भी हेज बनाने में यूज़ किए जाते हैं। और ये वाले भी इनकी हाइट काफ़ी बड़ी हो जाती है, एक जैसे ही बहुत सारे लगाकर आप कहीं पर भी डेकोरेट कर सकते हो। धूप हो छाया हो, ये प्लांट जल्दी ख़राब नहीं होता और कटिंग से इजी तैयार होता है। इसको घना करने के लिए आप ऊपर के टिप से इसको पिंच करते रहिए और ऊपर की ही इसकी कटिंग लेकर आप मिट्टी और वर्मी कंपोस्ट में लगा दीजिए, जल्दी से ख़राब नहीं होगा। इस प्लांट को की खास बात है कि इसको घना करने के लिए आप जितना कटिंग करोगे उतनी न्यू न्यू ब्रांच इसमें से निकलेंगी और उतना ही घना ये हो जाएगा। इसको आप प्लास्टिक बोतल में, हैंगिंग पॉट में, आठ इंच के पॉट में, प्लास्टिक पॉट में जैसे मर्जी डेकोरेट कर सकते हो। बहुत सारी इसकी वैरायटी होती हैं। इसकी पत्तियों में शाइनिंग लाने के लिए आप चाहें तो इसके ऊपर स्प्रे करके पानी भी डाल सकते हो। अच्छी ग्रोथ के लिए गोबर की खाद या फिर वर्मी कंपोस्ट, सिर्फ यही खाद आपको इसमें डालनी है। Wandering Jew plant, wandering Jew plant भी परमानेंट रहता है, ये ख़राब नहीं होता जल्दी से। आप इसकी कटिंग को पानी में भी ग्रो कर सकते हो और इसकी पत्तियां भी कलरफुल रहती हैं। तो पत-, कलरफुल पत्तियां जो होती हैं उनकी शाइनिंग तभी निकलती है तब आप उनके ऊपर स्प्रे करके पानी डालते रहोगे तो। ये प्लांट ओनली ट्वेंटी रुपीज़ का आपको नर्सरी में मिलेगा, लेकिन एक बार ले आओगे तो सालों साल आपके पास रहता है, जल्दी से ख़राब नहीं होता। मल्चिंग के लिए भी ये प्लांट बेस्ट माना जा, माना जाता है। हैंगिंग पॉट में लगा सकते हो, प्लास्टिक बोतल में लगा सकते हो। सो नेक्स्ट हमारा कोलियस प्लांट। कोलियस की भी डिफरेंट डिफरेंट कलर की पत्तियां होती हैं, फोर्टी रुपीज़ के आपको नर्सरी में मिलते हैं। इनको घना करने के लिए ऊपर के टिप से इनको पिंच करते रहना होता है। जितना ज़्यादा कटिंग करोगे उतने ज़्यादा ही ये घने हो जाएंगे। आ, एक से दो घंटे की अच्छी धूप मिल जाए आपको ऐसी जगह रखना है।
धूप इन पर पड़ती है तो इनकी पत्तियों का एग्जैक्ट कलर निकल कर आता है। अगर छाया में रखते हो तो सिर्फ इनमें ग्रीन कलर ही आपको देखने को मिलता है। कोलियस जो होते हैं इनके स्टेम्स काफ़ी मोटे होते हैं, सॉफ्ट होते हैं, तो आपको इनमें ओवर वाटरिंग नहीं करनी होती है। अगर ओवर वाटरिंग करोगे तो इनके स्टेम्स जो होते हैं वो गल जाते हैं बहुत जल्दी। इनकी आप जितना मर्जी कटिंग ग्रो कर सकते हो। क्रोटन है नेक्स्ट प्लांट हमारा। क्रोटोन भी बहुत सारी वैरायटी होती हैं, फोर्टी रुपीज़ से स्टार्ट होकर आपको थ्री हंड्रेड तक क्रोटोन मिलते हैं। क्रो, कुछ क्रोटोन की वैरायटी ऐसी होती है जिनको छाया में रखा जाता है और कुछ धूप में भी रखे जाते हैं। ये वाला प्लांट मेरा धूप में रखा है और बहुत ही खूबसूरत लगता है। क्रोटोन को भी आप कटिंग से तैयार कर सकते हो। रुद्राक्ष प्लांट, ये हमारा रुद्राक्ष है और येलो कलर की पत्तियां होती हैं, देखने में बहुत ही खूबसूरत लगता है। रुद्राक्ष आएंगे या नहीं ये तो नहीं पता, लेकिन डेकोरेट के लिए मैंने इस प्लांट को रखा हुआ है। हाइट इसकी काफ़ी अच्छी हो रखी है और ये प्लांट मैं वन हंड्रेड फिफ्टी रुपीज़ का नर्सरी से लेकर आई थी। मैंने इसको दस से बारह इंच के पोट में लगाया हुआ है। इसको हम कटिंग से भी अपने घर पर तैयार कर सकते हैं। ये पूरा दिन की धूप में रखा जाता है। अगर आप इसको ज़मीन में लगा देते हो तो ये बहुत बड़ी ट्री शेप ले लेते हैं। इनकी पत्तियाँ देखने में बहुत प्यारी लगती हैं। बाकी के प्लांट की तरह ये घने होकर नहीं चलते, अलग-अलग पत्तियाँ इनकी निकलती हैं। यहाँ पर हमारा डेविल्स बैकबोन प्लांट रखा हुआ है। डेविल्स बैकबोन प्लांट जो होता है इसकी भी कलरफुल पत्तियाँ होती हैं, परमानेंट प्लांट है और काफ़ी हार्डी प्लांट है। ये एक सकुलेंट वैरायटी से होता है, तो आपको इसमें पानी तो कम डालना है, लेकिन आप इसकी कटिंग से अपने घर पर बहुत सारे प्लांट तैयार कर सकते हो। ये प्लांट मैं एट्टी रुपीज़ का लेकर आई थी और इसकी ग्रोथ आप देख सकते हो कितना घना हो रखा है और इसी से मैंने बहुत सारे प्लांट भी तैयार किए हैं। अभी जैसे सर्दी है तो आपको इसमें पानी कम डालना है, अदरवाइज़ तो ये प्लांट गलता भी बहुत जल्दी है। यहाँ पर हमारा ड्रेसिना रखा हुआ है, ड्रेसिना विक्टोरिया। इसकी बहुत ही खूबसूरत पत्तियाँ होती हैं डार्क पर्पल कलर में, तो इनकी भी बहुत सारी वैरायटी होती हैं और इनको लकी प्लांट भी बोला जाता है। इनको सिर्फ आधा एक घंटे की धूप मिले आपको ऐसी जगह ही रखना है। अगर आप इनको पूरा दिन की धूप में रखोगे तो इनकी पत्तियाँ जो होती हैं वो फेड हो जाती हैं, साइडों में से ब्राउन होना स्टार्ट हो जाती हैं। नेक्स्ट प्लांट हमारा सिंगोनियम। सिंगोनियम जो होते हैं इनकी बहुत सारी वैरायटी होती हैं और कलरफुल लीव्स रहती हैं। इनमें आपको purple, white, parrot green, dark green इस तरीके से बहुत सारे शेड देखने को मिलेंगे। सिक्सटी रुपीज़ से स्टार्ट होकर आपको वन हंड्रेड फिफ्टी तक ये नर्सरी में मिलते हैं। इनको आप हैंगिंग पॉट में भी लगा सकते हो। परमानेंट प्लांट है, इनके पास से बेबी प्लांट निकलते हैं तो आप उन्हीं से निकाल कर इनके न्यू प्लांट अपने घर पर तैयार कर सकते हो। सिर्फ आधा एक घंटे की धूप मिले ऐसी जगह इनको रख सकते हो। नेक्स्ट हमारा संचेसिया प्लांट। संचेसिया भी ग्रीनरी के लिए बेस्ट प्लांट माना जाता है। इसको आधा एक घंटे की धूप मिले ऐसी जगह रखिए और ओनली फोर्टी रुपीज़ का आपको ये नर्सरी में मिलता है। इसकी कलरफुल पत्तियां होती हैं, पत्तियों पर ऐसे लगता है जैसे किसी ने ग्रीन कलर की पत्ती पर पेंट किया हो येलो कलर का। तो ये भी एक खूबसूरत सा प्लांट है। इसकी कटिंग आप पानी में भी तैयार कर सकते हो और मिट्टी में भी तैयार कर सकते हो। पंद्रह से बीस दिन में एक बार ज़रूर से वर्मी कंपोस्ट या फिर कोकोपीट, सीविड फर्टिलाइज़र जो होता है वो भी ऑर्गेनिक रहता है, तो आप इन वाले प्लांट में सीविड का यूज़ भी कर सकते हो। कौन कौन सी खाद किस तरीके से डालनी है मैं अपनी वीडियोज़ में बताती रहती हूँ, आप चाहे तो चैनल पर जाकर चेक कर सकते हो। सो फ्रेंड्स, आई होप आपको ये वीडियो पसंद आई हो। पसंद आए तो प्लीज़ वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर से कर दिया करें ताकि अदर लोगों तक भी हमारी वीडियो पहुंच सके। So thank you so much. मिलते हैं नेक्स्ट बढ़िया सी वीडियो में, तब तब तक के लिए bye bye and happy gardening.